आप देख रहे हैं Rashtriya Hindi News.
नमस्कार, आप देख रहे हैं Rashtriya Hindi News और मैं हूं आपके साथ सार्विका श्रीवास्तव। रुक करते हैं खबर की ओर।
जीपीएफ खाता नहीं होने से वेतन नहीं दे रहे, जज की सुप्रीम कोर्ट में गुहार। बिहार सरकार को मिला ये आदेश। न्यायमूर्ति मिश्रा के वकील ने कोर्ट को बताया कि गत वर्ष 4 नवंबर को उनकी नियुक्ति हाई कोर्ट में बतौर जज हुई, उसके बाद से उनका वेतन नहीं दिया गया। उनका कहना था कि जीपीएफ खाता नहीं होने के कारण उनको वेतन नहीं दिया जा रहा था। सुप्रीम कोर्ट ने पटना हाई कोर्ट के जज न्यायमूर्ति रुद्र प्रकाश मिश्रा को पिछले 10 महीने से लंबित वेतन को देने का आदेश राज्य सरकार को दिया है। सोमवार को प्रधान मुख्य न्यायाधीश न्यायमूर्ति डीवाई चंद्रचूड़, न्यायमूर्ति जेबी पारदीवाला और न्यायमूर्ति मनोज मिश्रा की पीठ ने कहा कि किसी भी न्यायाधीश से बिना वेतन काम करने की उम्मीद कैसे की जा सकती है। कोर्ट ने कहा कि राज्य सरकार न्यायाधीश की सभी लंबित वेतन और बकाया का भुगतान उस दिन से करें जब से वे लंबित है। तत्काल के लिए एक अस्थायी सामान्य भविष्य निधि खाता खोलें। गौरतलब है कि न्यायमूर्ति का सामान्य भविष्य निधि जीपीएफ खाता न होने के कारण पिछले 10 महीने से वेतन का भुगतान नहीं हो रहा था। न्यायमूर्ति मिश्रा के वकील ने कोर्ट को बताया कि गत वर्ष 4 नवंबर को उनकी नियुक्ति हाई कोर्ट में बतौर जज हुई, उसके बाद से उनका वेतन नहीं दिया गया। उनका कहना था कि जीपीएफ खाता न होने के कारण उनको वेतन नहीं दिया जा रहा था। मामले पर सुनवाई के दौरान सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता ने कोर्ट को आश्वासन दिया कि मुद्दा सुलझा लिया जाएगा और उन्होंने मामले पर शुक्रवार को सुनवाई करने का अनुरोध किया। हालांकि कोर्ट ने यह सुनिश्चित करने पर जोर दिया कि न्यायमूर्ति मिश्रा को बिना देरी अस्थायी जीपीएफ खाता खोल सभी लंबित वेतन और बकाया का भुगतान करें।